तो दोस्तों आज है मेरे पास redmi note 10। तो आज हम इसका unboxing करेंगे, इसकी review करेंगे और इसके बारे में जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो सभी इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। तो मैंने इस बॉक्स को पहले ही ओपन किया है ताकि जब डिलीवरी लेते समय इसके अंदर जो प्रोडक्ट्स है उसको देख सकें। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं यहाँ पे आपके सामने। तो इसमें हमको जो जो चीज़ें मिल जाती है वो मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। यह है हमारा main product Xiaomi redmi note 10 mobile, ठीक है। इसको अभी साइड में रखते हैं, बाकी देखते हैं कि इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इसको अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमें एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है, ठीक है, इससे जो सिम इजेक्ट करने के लिए, ठीक है। इसके बाद ये रहा एक यूज़र मैनुअल जो कि कोई पढ़ता है नहीं, ठीक है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। इसके बाद एक मिलता है ये केस, ठीक है, जो इसको आप मोबाइल में लगा सकते हैं, मोबाइल प्रोडक्टिव केस है और ये एक मजबूत है, ठीक है, ये हो गया। इसके साथ ही इसमें मिलता है एक 33 वाट का फास्ट चार्जिंग, ठीक है, मैं इसको आपको निकाल करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये जो है वो 33 वाट का है और फास्ट चार्जिंग है, ठीक है, साइज भी बड़ा है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही एक मिलता है टाइप सी केबल, ठीक है, ये टाइप सी केबल है इसमें, ठीक है, इतना बड़ा, और बस हो गया, बाकी डब्बा खाली हो गया। इसके बारे में और जो चीज़ें इस पर लिखी हुई हैं वो भी आप देख सकते हैं, बाकी तो मैं आपको वीडियोज़ में बताऊंगा ही। तो इन सभी को हम साइड में रखते हैं, ठीक है। और अब बात करते हैं मेन प्रोडक्ट की। तो यह है हमारा मोबाइल। ये जो मोबाइल मैंने ख़रीदा है ये Amazon से ख़रीदा है और ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। और ये जो है वो एक्वा ग्रीन कलर है, ठीक है। ये साइड बैक साइड से आप देख सकते हैं, ये है फ्रंट साइड, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो इसमें जो है वो <clears throat> फ्रंट में इन डिस्प्ले एक कैमरा दिया हुआ है, ठीक है, जो कि 13 मेगापिक्सल का है। और बैक साइड में देखेंगे तो बैक साइड में 4 कैमरे हैं, 4 कैमरा है और एक फ्लैश है, ठीक है। ऊपर के साइड में जो है वो आपको यहाँ पे एक स्पीकर मिल जाता है और ये सेंसर हो गया, ठीक है। और नीचे के साइड में देखेंगे तो आपको एक यहाँ पे स्पीकर मिल जाता है, यहाँ पे 3.5 एम एम जैक, ये हो गया टाइप सी केबल के लिए, और ये यहाँ पर माइक्रोफोन, ठीक है। तो इस तरीके से देखने पर ये जो है एक प्लास्टिक ही है, ठीक है, और ये सामने की तरफ स्क्रीन हो गया। तो चलिए अब इसमें हम सिम डाल लेते हैं, उसके बाद इसको ओपन करते हैं और फिर आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं।
तो मैंने
तो मैंने अब इस मोबाइल को ऑन कर दिया है और इसके अंदर सिम भी डाल दिया है। चूँकि इसमें ड्यूअल फोर जी सपोर्ट है, इसलिए आप एक साथ दो फोर जी भी यूज कर सकते हैं। इसके स्क्रीन क्वालिटी की बात करें तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके का कुछ दिखाई देता है, ठीक है। बाकी इसके कैमरे की बात करेंगे तो वो मैं फ़ोटो डाल दूंगा, बैक साइड से ऐसा दिखता है, ठीक है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 678 यानी कि 678 जो प्रोसेसर है वो यूज हुआ है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके साथ ही इसमें एड्रीनो 612 GPU use हुआ है, ठीक है। अगर बात करें इसके स्क्रीन की तो इसका जो स्क्रीन का साइज है वो 16.33 सेंटीमीटर यानी कि 6.43 इंच, इसे आप साढ़े छः इंच भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें 6.43 इंच का एक डिस्प्ले है जो कि full H D super AMOLED display है। इसके साथ ही दोस्तों इसकी अगर बात करें रिजोल्यूशन की तो इसको रिजोल्यूशन जो है वो 2400 इंटू एक हज़ार अस्सी पिक्सल इसका रिजोल्यूशन है। वहीं दोस्तों ये जो मोबाइल है वो मैंने खुद अपने पैसे से ख़रीदा है, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, इसलिए इसमें मैं जो ही बातें आपको बता रहा हूँ वो पूरी तरीके से सही है। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि अपने पैसे से ख़रीदा हुआ है, कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। वहीं दोस्तों इसके अंदर पाँच हज़ार एम ए एच का बैटरी है जो कि एक लिथियम पॉलीमर बैटरी है। और इसके साथ ही मैंने आपको बताया कि 33 वाट का फास्ट चार्जिंग आपको मिल जाता है, जिससे कि आप बहुत ही कम समय में बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। ये जो मोबाइल है वो टू वेरिएंट में आता है, यानी कि एक आता है जिसमें चार जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी यानी कि चौंसठ जी बी रोम होता है, और दूसरा आता है जो कि इसमें सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B ROM होता है। तो ये जो मोबाइल है वो फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी रोम वाला है, और इसकी जो स्टोरेज है उसको आप माइक्रो एस डी की मदद से पाँच सौ बारह जी बी तक बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसमें आप मेमोरी कार्ड डाल करके पाँच सौ बारह जी बी तक कर, यूज कर सकते हैं। इसका जो सिम वाला स्लॉट है उसी में आप मेमोरी कार्ड भी यूज करते हैं, उसमें मतलब मेमोरी कार्ड के लिए एक अलग सा स्लॉट बना हुआ है। इसके साथ ही दोस्तों अगर इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस है, ये जो मॉडल है इसकी प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये अभी के समय में अमेज़ोन पर। वहीं अगर आप इसको Flipkart पर ख़रीदते हैं तो वहाँ पे ये आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा। वहीं अगर बात करें छः और एक सौ अट्ठाईस वाला जो मॉडल है उसकी अगर बात करें तो उसके अमेज़ोन पर भी दाम चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये। और अगर उसको आप Flipkart से ख़रीदते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा और ज़्यादा ये महंगा पड़ेगा।
तो अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मैंने अमेजॉन और Flipkart दोनों का ही लिंक डाल दिया है, आप दोनों जगह पर चेक कर सकते हैं, जहां पर आपको सही लगेगा वहां से आप खरीद लीजिएगा। वहीं दोस्तों अगर बात करें इसके कैमरा की, तो इसके फ्रंट में एक कैमरा और बैक में चार कैमरा मिल जाते हैं। तो अगर बात करें बैक के चारों कैमरा की, तो ये जो बैक का मेन कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का है, जो कि सोनी I am x five eighty two है, ठीक है। इसका जो सेंसर है वो Sony I M X five eighty two है। और जो मेन कैमरा है रियर कैमरा में चार कैमरे जो है उसमें जो मेन कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का है। दूसरा जो कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड एंगल के लिए यूज होता है। तीसरा जो कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का है, जो कि डेप्थ सेंसर वाला है, यानी कि जब आप पोर्ट्रेट फ़ोटो खींचते हैं तब उसका इस्तेमाल होता है। और चौथा जो कैमरा है वो माइक्रो कैमरा है, और इसका इस्तेमाल कब होता है, जबकि इस जब आप कोई छोटी फ़ोटो लेते हैं, कोई छोटे चीज़ों का फ़ोटो लेते हैं, कोई कीड़े का या पौधों की पत्तियों का, ठीक है, इस तरीके से। तो इसके अगर हम फ़ोटो सैम्पल्स की बात करें तो ये जो फ़ोटो सैम्पल्स आप देख रहे हैं ये सभी जो है वो दिन में फ़ोटोज खींचे गए हैं बैक कैमरा से, ठीक है, रियल कैमरे से। और अब जो आप फ़ोटोज देख रहे हैं ये रियर कैमरे से ही नाइट मोड में खींचे गए हैं, ठीक है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि जो फ्रंट है इसमें भी एक इन डिस्प्ले कैमरा दिया गया है जो कि 13 मेगापिक्सल का है। और अब जो आप फोटोज देख रहे हैं वो इसी से क्लिक किया हुआ है, और इससे अगर आप सेल्फी लेते हैं तो वो भी कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। दोस्तों इसमें आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर मिलता है, यानी कि दोनों साइड में स्पीकर है, जिससे कि साउंड क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी हो जाती है। और दोस्तों इसमें और जो महत्वपूर्ण बातें हैं, यानी कि इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो Android 11 based M I U I बारह, ठीक है ना, Android 11 based M I U N U I twelve भी इसमें यूज हुआ है, और इसका प्रोसेसर जो है वो उसके आधार पर चल काम करता है। दोस्तों अगर बात करें इसके फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो ये बहुत ही आसानी से आपके जो फिंगर्स हैं उसको कैच कर लेता है, ठीक है। अगर लॉक है आप थोड़ा सा इस पर करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। अगर इसकी स्क्रीन की बात करें तो इसके स्क्रीन की जो स्मूथनेस है वो बहुत ही अच्छी है, ठीक है। आप इस तरीके से इसको बहुत ही आसानी से ऑन कर सकते हैं। वहीं बात करें इसके गेमिंग की, तो इसमें जो गेम्स हैं वो बहुत ही स्मूथली रन होते हैं। अगर मैं बात करूँ फ्री फायर की, तो वो बहुत ही स्मूथली आप इसमें खेल सकते हैं। अभी जो दोस्तों पबजी जो है वो नए नाम से बी जी एम आई करके आया है, वो अभी मैंने इसमें इंस्टॉल नहीं किया है क्योंकि अभी थोड़ा सा नेटवर्क का प्रॉब्लम है और अभी मैंने इसको अभी ज़्यादा समय यूज भी नहीं किया है, इसलिए जब वो इसमें आ जाएगा मेरे पास, जब इंस्टॉल कर लूँगा तो उसके बारे में वीडियो बना करके आपको बता दूँगा। लेकिन अभी जो फ्री फायर है या और भी जो गेम्स हैं वो सभी बहुत ही स्मूथली इसमें रन हो रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, वीडियो वीडियो ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँचती रहें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।